गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आज हम शुरू करने जा रहे हैं exercise-1.3। कल हमने 1.2 है वो की थी अच्छे तरीके से। दो एक्सरसाइज हमारी इस चैप्टर की है वो कंप्लीट हो चुकी है, इसलिए आज हम थर्ड एक्सरसाइज है वो हम स्टार्ट करेंगे इस चैप्टर की। बिल्कुल ही आसान सी एक्सरसाइज है ये हमारी। इसके अंदर हमने क्या करना है, थोड़ी ही मोटी मोटी बातें हैं वो हम इसकी कर लेते हैं। इसके अंदर हमने क्या करना है, नियरेस्ट टेन है, नियरेस्ट हंड्रेड है, नियरेस्ट थाउजेंड है, तो उसको देखते हुए हमने क्या करना, एस्टिमेट लगाना है। एस्टिमेट लगा के हमने इसको हल करना है। जैसे मैं नियरेस्ट टेन की बात करूँगा तो नियरेस्ट टेन के अंदर हमारे पास क्या होता है, मान लिया कोई भी संख्या है, मान लिया एट है, एट है वो किसके नज़दीक है, वो फाइव के नज़दीक है, सॉरी जीरो के नज़दीक है या टेन के नज़दीक है, तो किसके नज़दीक है ये हमें हमारे पास, यानी एट है वो किसके नज़दीक है, टेन के। तो नियरेस्ट टेन का मतलब जो एट है उसको हम क्या लिख सकते हैं, टेन लिख सकते हैं। तो ये हमारा एस्टिमेट लगाना होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से मान लिया, यानी इसमें टेंस में कहने का मतलब क्या है, जो भी संख्या हमारे पास दी गई है वो यदि जीरो से, जीरो और पाँच के बीच में है तो हम उसको क्या लिखेंगे, जीरो लिखेंगे, और पाँच से दस के बीच में है तो उसको हम क्या लिखेंगे, दस लिखेंगे। आगे हो गई मेरी बात समझ में। यानी मैं मान लिया हमारे पास संख्या है एट्टी फोर, एटी फोर तो टेंस है, टेंस के मतलब इकाई का अंक, इकाई का अंक देखना हमने जीरो से फोर के बीच में है या फिर फाइव से, जीरो से फाइव के बीच में है या फिर फाइव से टेन के बीच में है। तो जीरो से फाइव के बीच में है फोर, तो इस फोर की जगह पर हम क्या लिख देंगे, जीरो, और आगे एट था तो एटी फोर का एस्टिमेट लगा के हम क्या लिख सकते हैं, इसमें एटी है वो लिख सकते हैं, ठीक है। आ गया समझ में अच्छे तरीके से, बिल्कुल ठीक है। कोई एक एग्जांपल और लेते हैं। मान लिया हमारे पास देर क्या one forty nine, one forty nine है, तो टेंस के फॉर्म में हमने देखना, तो टेंस के फॉर्म में देखना तो हमारे पास क्या है, नाइन है, तो नाइन है तो कितना हो गया, किसके नज़दीक होगा, यानी अगले आगे की संख्या लिखेंगे या पीछे की, आगे की, यानी यदि फोर फाइव से कम होता, फाइव से हमारे पास क्या होता, कम होता, तो फाइव से कम होता तो उसके अंदर हम क्या करते, जीरो लगा देते। तो वन फोर्टी नाइन है, नाइन है, फाइव और टेन के बीच में है, तो नेक्स्ट संख्या है वो हमारे पास आ जाएगी, तो वो किसके नज़दीक है, वन फिफ्टी के नज़दीक है। ये तो था नियरेस्ट टेन।
आगे बात करूँगा नियरेस्ट हंड्रेड। नियरेस्ट हंड्रेड है, मान लिया हमारे पास दे रखा है छः सौ अट्ठाईस हमारे पास दे रखा है, तो नियरेस्ट हंड्रेड के अंदर हम क्या करेंगे भाई, तो हमारे पास हमने दो संख्याएँ देखनी है उसके अंदर, इकाई और दहाई का अंक, वंस एंड टेंस प्लेस इसके अंदर हमने देखनी है। तो उसके अंदर हम क्या करेंगे, उसके अंदर हम देखते हैं यदि ये जीरो से फिफ्टी के बीच में है तो हम इनको क्या मानेंगे, जीरो मानेंगे, मतलब पीछे वाली जो संख्या है इनको क्या कर देंगे, डबल जीरो है वो मानेंगे, ठीक है। जीरो से फिफ्टीन के बीच में यदि है, और यदि ये फिफ्टीन से हंड्रेड के बीच में है तो हम इसको नेक्स्ट है, मान लिया यहाँ पे सिक्स है, सिक्स की जगह पे क्या कर देंगे हम, सेवन हो जाएगा नेक्स्ट संख्या हमारे पास, और ये डबल जीरो होगी, ठीक है। यानी जीरो से पचास के बीच में तो वही पीछे वाली संख्या रहेगी, और पचास से सौ के बीच में है तो आगे वाली संख्या हमारे पास हो जाएगी, कोई दिक्कत यही है। इसी प्रकार एक और एग्जांपल लेते हैं, मान लिया हमारे पास क्या है, एट ट्वेंटी फोर है, एट ट्वेंटी फोर तो जीरो किसके बीच में है ये, जीरो से पचास के बीच में है, तो हम इसको नियरेस्ट है एस्टिमेट लगा के क्या कर देंगे हम, एट हंड्रेड कर देंगे। और यदि मान लिया ये हमारे पास होता सेवेंटी फोर, तो सेवेंटी फोर होता तो किसके है, पचास से सौ के बीच में है, तो पचास से सौ के बीच में होता तो फिर हम इसको क्या कर देते, नाइन हंड्रेड के है भाई वो नज़दीक है, ठीक है, यही है। इसी प्रकार यदि मैं थाउजेंड की बात करूँगा तो वो भी बिल्कुल सेम सा है। थाउजेंड जैसे मान लिया हमारे पास दे रखा है वन हंड्रेड, ये दे रखा है, ठीक है, तो ये हमारा क्या है टू हंड्रेड फिफ्टी है, यानी इसके अंदर हमने क्या देना, जीरो से फाइव हंड्रेड तक है तो तो वही संख्या रहेगी हमारे पास। मान लिया जीरो से फाइव हंड्रेड तक है तो वही संख्या रहेगी, यानी ये क्या है ढाई सौ है, यानी दो सौ पचास से है, तो ये क्या रहेगा हमारे पास, ये किसके नज़दीक है, एक हज़ार के है भाई वो नज़दीक है। और यदि ये हमारे पाँच सौ से एक हज़ार के बीच में है, पाँच सौ से एक हज़ार के बीच में है, तो हम क्या करेंगे नेक्स्ट, मान लिया यहाँ पे क्या होता अट्ठारह सौ पचास होता तो क्या है साढ़े आठ सौ है, तो साढ़े आठ सौ क्या है पाँच सौ से हज़ार के बीच में, तो नेक्स्ट संख्या हमारे लिए किसके नज़दीक हो जाता, फिर दो हज़ार के नज़दीक है भाई वो हो जाता, ठीक है। तो इस प्रकार से हम अभी इनको करते रहेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट सम है, हम इस एक्सरसाइज का है वो शुरू करते हैं। इसके अंदर हमारे पास क्या दे रखा है, seven thirty plus nine ninety eight, यानी seven hundred thirty plus nine hundred ninety eight हमारे पास दे रखा है। तो सबसे पहले नियरेस्ट निकालेंगे, nearest number of seven thirty, seven thirty का नियरेस्ट तो जीरो से पचास के बीच में है तो वो सेम संख्या आएगी, तो इसका नियरेस्ट क्या होगा हमारे पास, सेवन हंड्रेड हो गया। ठीक है, नाइन नाइन्टी एट है, नाइन नाइन्टी एट है तो नाइन्टी एट है, नाइन्टी एट किसके है, पचास से सौ के बीच में है, तो हमारे पास क्या हो जाएगा यहाँ पे वन थाउजेंड है वो हो जाएगा। नेक्स्ट संख्या नाइन की जगह पे टेन हो जाएगा हमारे पास, तो दो जीरो ये है, वन थाउजेंड है हमारे पास वो हो जाएगा। तो नियरेस्ट नंबर हमारे पास हो गए सेवन हंड्रेड और वन थाउजेंड है, तो इनको हम ऐड कर देंगे, seven hundred plus one thousand तो कितना हो गया भाई वन थाउजेंड सेवन हंड्रेड, यानी एक हज़ार सात सौ सत्रह सौ हो गया हमारे पास। ठीक है, आ गया समझ में? ठीक है, आगे नेक्स्ट है, बिल्कुल सेम सा है, सेकंड पार्ट है वो हमारे पास दिया गया है। इसके अंदर हमने क्या करना है, seven ninety six minus three one four, nearest देखते हैं, सेवन नाइन्टी सिक्स है हमारे पास, तो दो संख्या हम देखेंगे, नाइन्टी सिक्स हमारे पास यहाँ पे, तो नाइन्टी सिक्स है हमारे पास, तो नेक्स्ट हो जाएगा, तो ये किसके नज़दीक है, एट हंड्रेड के है भाई, वो नज़दीक है। आगे है थ्री वन फोर है, थ्री वन फोर है, तो ये क्या कितना हमारे पास फोर्टीन, यानी जीरो और पचास के बीच में है, तो ये हमारे पास वही सेम संख्या रहेगी, थ्री हंड्रेड हो जाएगा। तो बिल्कुल ही आसान सा है। सेवन नाइन्टी सिक्स है वो एट हंड्रेड के नज़दीक है, और ये किसके नज़दीक है, थ्री हंड्रेड के नज़दीक है, तो eight hundred minus three hundred करेंगे तो फाइव हंड्रेड हमारे पास आ जाएगा। ठीक है, ओके ओके। नेक्स्ट है हमारे पास, देखते हैं इसको हम, twelve thousand nine hundred four and two thousand eight hundred eighty eight, तो ये नियरेस्ट देखेंगे twelve thousand nine hundred four, तो क्या है थ्री है, क्योंकि नियरेस्ट किसके है नौ सौ चार है। नौ सौ चार मैंने कंडीशन बताई थी जीरो से पाँच सौ और पाँच सौ से हज़ार, तो ये किसके बीच में है, पाँच सौ से हज़ार के बीच में, तो नेक्स्ट आई है तो ट्वेल्व है, ट्वेल्व की जगह पे हमारे क्या कर देंगे थर्टी ट्रिपल जीरो, यानी थर्टीन थाउजेंड हमारे पास है भाई, वो हो जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार है नेक्स्ट संख्या हम देखते हैं two thousand eight hundred eighty eight, तो इसके भी थ्री थ्री राउंड देखेंगे हम, तो थ्री राउंड क्या है, जीरो पाँच सौ से हज़ार के बीच में है, तो पाँच सौ से हज़ार के बीच में तो क्या है नेक्स्ट वर्ड हो जाएगा हमारे पास थ्री थाउजेंड है वो हो जाएगा। ठीक है, तो twelve thousand nine hundred four है वो किसके नज़दीक है हमारे पास थर्टीन थाउजेंड के नज़दीक है, और टू थाउजेंड एटी एट Two thousand eight hundred eighty eight है, वो किसके नज़दीक है? थ्री हंड्रेड के नज़दीक है। तो ऐड कर देंगे थर्टीन थाउज़ेंड थ्री थाउज़ेंड है, दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा ये सिक्सटीन थाउज़ेंड। इस प्रकार से हमने एस्टिमेट लगाना है, सीधी सी बात समय हम कह सकते हैं तुक्का लगाना हमने इसके अंदर, ठीक है। आ गया समझ में? ओके, तो नेक्स्ट है उसको हम करते हैं। लास्ट सम है हमारा, इसके अंदर क्या देर के हमारे पास twenty eight thousand two hundred ninety two, twenty eight thousand two hundred ninety two हमारे पास दिया गया है। तो twenty eight thousand two hundred ninety two, तो ये देखते हैं भाई, तो किसके बीच में, जीरो से पाँच सौ के बीच में है, तो सेम वही संख्या रहेगी। तो two hundred sorry twenty eight thousand हो गया हमारे पास। आगे हम देखते हैं नेक्स्ट है, नेक्स्ट हमारे पास क्या देर क्या है, नेक्स्ट हमारे पास twenty one thousand four hundred ninety six है। तो क्या है फोर हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, ये भी क्या है पाँच सौ से कम है, तो ट्वेंटी वन थाउजेंड है ये हमारा हो जाएगा। तो हमने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है किसमें से, ट्वेंटी एट थाउजेंड में से ट्वेंटी वन थाउजेंड है सब्ट्रैक्ट कर दिया तो हमारे पास क्या हो जाएगा अभी सेवन थाउजेंड है वो हमारे पास हो जाएगा, ठीक है। तो यही था मेरे ख्याल से, अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा आपके नियरेस्ट सभी, यानी टेंस का वर्ड है, मैं एक वर्ड देखेंगे, हंड्रेड्स है हमारे पास, उसमें दो वर्ड हम देखेंगे, और थाउजेंड है उसमें हम क्या देखेंगे, तीन वर्ड देखेंगे। तो विशेष ध्यान रखना है, टेंस के अंदर जीरो से पाँच और पाँच से दस का स्लैब रहेगा हमारे पास। हंड्रेड के अंदर क्या रहेगा, जीरो से पचास और पचास से सौ के स्लैब हमारे पास रहेगा। और तीसरा थाउजेंड के जीरो से पाँच सौ और पाँच सौ से हज़ार का है हमारा स्लैब रहेगा। यदि ये मतलब जीरो से पाँच है, जीरो से पचास है या जीरो से पाँच सौ है तो सेम वही संख्या रहेगी, ठीक है। और यदि हम पाँच सौ से पाँच से दस है, पचास से सौ है और पाँच सौ से हज़ार है तो नेक्स्ट संख्या है वो हमारे पास हो जाएगी। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। एक सम आपने इस एक्सरसाइज का करना है। Thank you and have a nice day.